जंगल जंगल बाट चली है पता चला है जंगल जंगल बाट चली है पता चला है अरे चट्टी पहन के फूल खिला है अरे चट्टी पहन के फूल खिला है जंगल जंगल पता चला है जंगल जंगल पता चला है चट्टी पहन के फूल खिला है एक परिंदा है शर्मिंदा खावो नंगा खाई से तो अंडे के अंदर खावो जंगा सोच रहा है बाहर आखिर क्यों निकला है अरे चटी पहन के फूर खिला है फूर खिला है जंगल जंगल पता चला है चटी पहन के फूर खिला है नंगो नंगो खगा करा है समसी पहन के खूर की पाहर जल्दी करो तुम तो पीछे रहे गए मोगली जरा धीरे तुम लो बहुत तेस्ट जोड रहे हो इससे धीरे भागना मुश्किल है ओ देखो पहुंच गए पेडपर चेड़ने में तुम मुझे कोई मात नहीं दे सकता और शिकारी नहीं बन सके तो सच्चा भेडिया नहीं बन पाओगे मोगली मा यहां क्या कर रहे हो तुमने तो बगेरा से मिलने का वादा किया था हरे हाँ याद आया मैं तो भूली गया बुद्धू ये बताओ क्या मोगली पहले से तेज दोड रहा है हाँ लेकिन उतना नहीं जितना के हम कड़ी मेनत से वो अच्छा भेडिया बन सकता है बहुत अच्छा हाँ उसे थोड़ी और मेनत करनी पड़ेगी अरे मनुष का बच्चा यहां क्या कर रहा है बेचारा जंगल में भटक गया होगा देखो हमारे बच्चों की तरह दूद पी रहा है लगता है बेचारा भूखा है देखो तो ओ ओ ये तो शेरखांग की आवाज है बच्चों को गुफा मे ले जाओ चमेली यहां मनुष्य का बच्चा है मैं उसे लेने आया हूँ देदो ये तुम्हारे शिकार का अड़्डा नहीं निकल जाओ यहां से मैं उसे लिए बगर नहीं जाओंगा वो तुम्हें नहीं मिल सकता तुम्हारी ये हिम्मत खबरदार वो बच्चा मुझे देदो इसी वक इसी वक वो मेरे परिवार का सदस्य है तुम्हारा परिवार बहुत पश्ता होगे मोती परिवारा परिवार कितनी बार कहा है मोगली पेड को कसके पकड़ा करो लेकिन भगी राई ये संबब नहीं है में पास तुम्हारे जैसे नाकून नहीं है बहुत हो गया मोगली तुम्हारी शिकायते सुनने के लिए मेरे पास वक्त नहीं ठीक है वक्त नहीं तो भार वे जाओ मैं खुद सीख लूँगा अरे मोगली मोगली सुनो तो भालू लगता है उससे सिखाने में तुम्हें मुश्किल हो रही है मुश्किल हो रही है काश तुम समझ पाते तो क्यों सिखा रहे हो उसे मोगली हमारी तरह शिकार करना चाहता है समझे कुछ साउधानी से गिर जाओगे बहुत अच्चे का तुम सब कुछ सीखना चाहते हो लेकिट इतनी जल्द बाजी ठीक नहीं अच्छा हो गया तुम आ गए का अगली बार चोट भी लग सकती है मोगली इतनी मेहनत क्यों करते हो मैंने पिता जी को वचन दिया था तुमारा मतलम मोती हाँ मैं शूरवीर बनूँगा मोगली पर सुनते तो तुम हो नहीं बगीरा डाटने से कोई लाब नहीं तुम भी जानते हो मोगली बगीरा तुमारी कितनी फिकर करता है फिकर और मैं क्यों फिकर करूँ मैं फिर गल्टी नहीं करूँगा मैं चला अरे मोगली कहा चल दिये अपना वचन निवाने मोगली ने वचन दिया था मोती को वचन दो मोगली तुम बहादुर बनोगे अपनी महत की देख भाल करोगे वचना बताइ अपना । मा, वो हमें कहीं नहीं मिला, फिर गाया? मैंने उससे तीन चार बार कहा था, आज रात सब मिलेंगे, अगर वो नहीं आया तो बहुत बुरा होगा क्या मैं उससे फिर डूरने जाऊ, मा? हाँ, लेकिन शाम को पंचाय शुरू होने से पहले अब लोग ध्यान से सुनो अब मुश्किल है मैंने तुम सब को इसलिए बुलाया है शेर खान जो अब तक शान था अब जंगली बंदरों के साथ मिलकर उतपाद मचा रहा है मैं इस जुन्ड के हर सदस्य को खबरदार करता हूँ कि वो महा नदी के उस पार न जाएं ओ, मोगली मैंने तुम्हें कितना डूंडा माफ कर दो ना ते तुम्हें कितनी बार कहा है कि सभा में समय पर आया करो वो चान बहुत सुन्दर दिख रहाता न तो मैंने सुचा किना जील तक घूमा हूँ क्यों नहीं, तुम हमेशा अलग जो रहना चाहते हो सभा में देर से आकर तुमने ये साबित कर दिया कि तुम सच्चे भेडिये नहीं हो बस करो लीला, बहुत हो चुका चुप रहो अकडू, मैं सच कह रही हूँ ये कैसा भेडिया है, जो शिकार नहीं कर सकता मैं एक मनुष्य को अपने जुंड में रखने के खिलाप हूँ मैंने सुन लिया लीला, लेकिन हमें मोती से किया वादा नहीं भूलना हम, मोती होगा एक हीरो अच्छा होगा हम बीते दिन भूल जाए जाता बैस करो, सुनो अकड़ू लीला ठीक कहती है, मोगली सभा में देर से आया था मोगली, क्षमा मागो मुझे शमा कर दो तो क्या इसे माफ कर दिया? नहीं दादा जी, कभी नहीं मोगली हमारी विरादरी का तो हो ही नहीं सकता वो, वहाँ है अब जाओ वो ठीक कर रहा है पर उसे अभी बहुत सीखना है अरे रुट जो, अरे कहा भाग रहो अरे, बाभी साजो तुम की लीला मैं तो यही थी, तुमने देखा ही नहीं क्या हो रहा है मोगली? मोटी का पेटा, और इतना डरपो मुझे तो बस हांसे आ रही है चूप रहो, मैंने सरपंश तुम पर बहुत नाराज होगा लड़ो मत अब आएगा मजा तादा जी बगीरा तुम सब को मालूम है कि आपस में लड़ना नियमों के खिलाफ है लीला की गलती है, उसने हमारा खरगोश पकड़ा क्या मतलब तुम्हारा खरगोश शिकार पर किसी का नाम लिखा होता है क्या हाँ होता है बस करो बंद करो वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा सरपंश बीच में बोलने की माफी चाहता हूँ यही वक्त है मोगली के इम्तिहान का उसको जुंड का सड़स से बनाने का सेहन सक्ति की परिक्षा कैसी परिक्षा नहीं, मोगली अभी इसके लिए तैयार नहीं बगीरा हिम्मत रखो मोगली और रोना बंद करो क्या सुर्फ मेरी परिक्षा होगी नहीं, नहीं, केवल तुम्हारे और लीला के बीच एक प्रतियोगिता होगी मैं और ये? हाँ, तुम्हारे और मोगली के बीच, डरने की जरूरत नहीं अगर तुम्हें अपने पर विश्वास है ओफ, दादजी क्या तुम्हें डर लग रहा है लीला? हो तयार? हाँ, ठीक है मोगली हाँ, थैरो, इस प्रतियोगिता में मैं लीला से मुकाबला करूँगा मोगली को खुद लड़ना होगा, वो हमेशा अपने भाईयों का साहरा नहीं ले सकता लेकिन मैं, मैं याद है मोगली? हाँ तुमने मोती से क्या वादा किया था? तुम फिर चुक गए क्या तुम तैयार हो, प्रतियोगिता कल है हो जाओंगा मैं बीच में न बोलता, पर तुम तो तैयार नहीं चिंता नहीं, मैं कल तक तैयार हो जाओंगा तुमें दो खरगोश और तीन पक्षी अकेले ही पकड़ने होंगे समझे, और ये काम आसान नहीं मुझे मन्जूर है, अब भी समय है मोगली काम मुश्किल है, हम दोनों में से कोई भी तुमारी जगह ले सकता है मुकाबला कठिन है, लेकिन मोगली जीत गया तो उसे लिला के ताने नहीं सुनने पड़ेंगे ठीक का, तब वो मुझे आर्मी का बच्चा भी नहीं कह सकेगी ये हुई ना बात मोगली, तुम हो मोती के असली सपूर मैं साबित करके ही रहूंगा काश मैं तुम्हारी मदद कर सकता ये सही नहीं होगा, मुकाबला इसलिए रखा है कि मोगली अपनी बहादुरी साबिक कर सके मालूम है, मालूम है, काश मैं मोगली को अपनी गति और ताकत दे सकता तक्चि वो जरूर जीत जाता तुम दोनों ही तो मेरी ताकत हो, धन्यवाद प्राइब बहाद बहाद जाता मोगली, मा कल के लिए आराम कर लो मोगली मा मैं कल लुआ रक्डू से थना अलग क्यों मेरे पंजे उन जैसे क्यों नहीं बताओ, क्या खरगोश के दाथ पैने होते हैं? मालूम है खरगोश के दाथ पैने नहीं होते और बारा सिंगा के? उसके भी नहीं जिनके पैने दाथ नहीं होते तो क्या उन्हें पकड़ना आसान हो जाता है? आँ, बारा सिंगा भहुत तेज जोड़ता है खरगोश के लंबे कान होते हैं दूर तर चुन सकता है पक्षी फूर हो जाते हैं और ठोड़े जानवर अपने बचाओं के लिए बद्बू छोड़ जाते हैं है न मा सब जानवरों के पंजे या पैने दात नहीं होते सब के अलग-अलग गुण होते हैं क्यों मोगली तुम्हारे पास ऐसे क्या गुण है जो तुम्हारे काम आ सके दात और नाखुन के अलावा दात और पंजों के इलावा फिक्र मत करो एक दिन में कुछ नहीं होता लीला से हार भी गए तो आसमान न तूट पड़ेगा आदमी की संतान हो तो क्या आखिर रहोगे तो मोती की आउलाद इसका मुझे कोई सबुत नहीं चाहिए ओ मेरे प्यारी मा मोगली लेला समझ गये न सूरज डुबने से पहले बिना किसी मदद के तुम दोनों को दो खरगोश और तीन पक्षी पकड़ने होंगे अगर मोगली जीत गया तो वो इस विरादरी का हो जाएगा हाँ तियार हो जाओ इश्वर तुम्हे सब खलता दे तुम जीत सकते हो मोगली मोगली तुम किसी से कम नहीं हो अपने आपको कमज़े और मत समझना नहीं मैं किसी लाइक नहीं मैं कुछ नहीं कर सकता मैं ये भी नहीं कर सकता प्लाव में प्लाव में प्लाव कर दोई जाए कि मैं स्रेष्ठ हूँ वो देखो नदी पार एक काला अनूठा खर्वोष पकल लिया ये है कान की चीज़ शेर कान शेर कान एक अच्छी कबर लिला हमारी इलाके में गुस आई है हाँ हमने अभी उसे नदी पार करते हुए देखा है उसकी इतनी हिम्मत बताव वो अकेली थी या मोगली भी साथ था मोगली वो तो नहीं था उसके साथ कोई बात नहीं लिला के साहरे हम उस छून तक पहुंच सकते हैं मुझे यकीन है मोगली भी उसके साथ जरूर होगा क्या हुआ शेर खान एक पुराना जखाम है जो रह रहकर परिशान करता है मोटी की देन है यह शेर खान मोटी मुझे वो बच्चा दे दे अभी क्या भी नहीं मैं पहले भी कह चुका हूँ मोगली मेरा बेटा है फिर से कह रहा हूँ उसे मेरे हवाले कर दो वरना लड़ने के लिए तयार हो जा ना मैं मोगली के लिए अकेला लड़ूंगा यहाँ पर मार दिया, मार दिया, मार दिया वाह, सुन्दर मैं हमेशा मनुष्य की बुद्धी का कायल रहा हूँ, शबास तुम कबसे यहां हो बगीरा? शुरू से हाँ, मुझे तो तुम्हारी फिक्र थी ओ, बगीरा हाँ, मैं तुम्हारा पिछा करता रहा और तुम्हें पताई नहीं चला, तुम्हें चोकनने रहना चाहिए अच्छा, क्या हुआ? शेर खान के आने की जितावनी फिर खान आ रहा है आप तो बच नहीं सकते सूरज डूब रहा है सरपंच, सरपंच कौन है, क्या हुआ, क्या बात है लगता है लिला, शेर खान के इलाके में चली गई है क्या? पर कैसे? तुमने चतुरा इसे काम लिया, लेकिन आते आते देर कर दी मा ठीकी कहती ठी, ये काम सिर्फ मैं कर सकता हूँ इसी लिए मैं खुश हूँ सुनो, अगर कभी जुन से बाहर कर दिये जाओ तो मेरे पास आकर रह सकते हो क्या? मेरा मतलब है अगर जुन से निकाले जाओ तभी ओ बगीरा ओ लिला शेर खान और लिला अब बचके कहां जाओगी? नहीं बचेगी एक रास्ता है देखो निशानाना चुके पर वा तैर क्यों नहीं रही है? लबता है बेहोश हो गई है तो दूब रही है मुझे बचाना होगा मुझे पकड़े रहो मोगली आखिर बचके जाओगे कहां मैं हार गया सर्पंच जी मुझे माफ कर दो मुकाबले में जीत का उतना महत्व नहीं जितना किसी की जिन्दगी बचाने का और अब तुम हमारी बिरादरी के सदस से बनने के लायक हो शुक्रिया धन्यवाद सर्पंच मोगली मत करो मत करो मुझे गुद्गुली हो रही है तुम्हे कोई इतराज है लीला जंगल जंगल बाट चली है पता चला है प्रचदी पहें के फूर खिलाए फूर खिलाए अरे चड़ी पहन के फूल खिला है पूल खिला है जंगल जंगल पता चला है चड़ी पहन के फूल खिला है एक परिंदा है शर्मिंदा था वो जंगा इससे तो अंडे के अंदर था वो जंगा सोच रहा है बाहारा फिर क्यों निकला है अरे चड़ी पहन के फूल खिला है पूल खिला है जंगल जंगल पता चला है चड़ी पहन के फूल खिला है गंगल गंगल खिला है बाहारा परिंदा के फूल खिला है झाल झाल